खुआ खुआ कॉंपल पर इस लेज़ा है पर हमारे पास तीन स्वाप्र कंप्यूटर कांपी हाई कफी हाई कफेस्टी और हाई पर्फार्टमेंस होंकि कफी बिग डेटा हम उके उपर प्रसेस करते हैं जिसमें से एक डेक्टासेट हमने GSR के उपर लगाया भी हुए, उसका सबसे बहले हमने NGS अनलेसिस किया, उसका सीक्नस लेके, बाइइंफ्रमिटिक्स लैब में हमने ट्रांसफर किया है, और उसको हम यहां पे एनलाइस भी कर सेंगे, काफी लोग जानते हैं कि जनों साइस क साफी ज्यादा होते हैं, और उसके अंदर multiple SNPs होते हैं, जो के millions में होते हैं, तो one by one SNPs को चेक करना, उसकी calculations करना, कि वो आया related है किसी disease के ADHD या नहीं है, तो उसके लिए हमें फिर software की जरूरत करती है, तो उन software को हम utilize करके one by one SNPs को iteration वाली साइड पे ले जाते हैं, तो हर SNPs को चेक किया जाता है whether it is associated with a particular trait or not, तो यह सारा iteration का procedure complete करने के बाद, हमारे पास जो SNPs का set आता है, उसको आगे फिर हम utilize करते हैं, trade studies के लिए, या disease cure के लिए, या disease को cope करने के लिए, तो इसमें से कुछ genes हम रूटीन बेसिस पे identify भी करते हैं, और उनको utilize करके फर्दर उनकी processing भी करते हैं, tomato के उबर काओं हो रहा है, इन दो crops का data set हमारे पास आया हुए NGS lab से, जो के हमारा अपना निगाव पे data set है, तो tomato का almost process हो चुका हुआ है, जो NGS analysis है, just उसके downstream analysis रहते हैं, rice का हमने recently अभी लगाया है, server computer, जितनी भी अच्छी crops हैं, जो disease resistant crops हैं, उनके सारे markers हम identify कर रहते हैं, उनको फिर हम suggest करते हैं, कि इन ही varieties को आप आगे climate resilience के रिए rare किया जाए, या उनको multiply किया जाए, ना के जो पुरानी old varieties है, जो के disease के against इतनी ज्यादा perform नहीं कर रही होगी, तो इस तरीके से हम farmers को help out कर सकते हैं, this is main server computer in bioinformatics lab, जैसे आपको यह show हो रहे होगे, जैस Good. यह वी और यह जे को आप यह सारी जी जेन्स को शोगा है यहाँ पर शटाम पर यहाँ यहाँ पर लार्स ट्रम जो हमारी है, वीत है रैस है, टुमेटो है, पोटैटो हा, बनेना है टो लाओ स्विस्टार्क तरॹ और इनदा है तो, यहो डेटा हमारा बस किस फ Araiटा है चल् ediyorum है हम महें वेड गॉट लैप ओर्टीटिछ थेटब कर दिन्स में उसके बाद फह उसमें हम तो सीक्वेंस कर दे सीक्वेंस करते हैं सीक्वेंस करिते हूं हेशं धुेटिछ इचा तूर brings to ke जा कितने जीन्स हैं अभी कि दो लुटते हैंज चोनस यह ऑच्छान एक प्लाट को लुटि अप्छी लेकर प्लाट को प्रीजिग सेथार्ड्य अवांट काुटी ने छो अप्लाट को लेकर शर्वाइट वो नोसी हो प्रहकर विए को प्रहकर हैे माहीकारता दाश्प इतनतफ रूड़ मुस्याद कर रीप हो सकती हो जिसे फ्लांट्स की रूट डीप हो सकती है उतना भूट नहीं खम एकने क모षप कर सकती है उतना प्रहकर उतना न 오ना ऐस हो मिप भूडे निचा प्लांट ultimately टीड हमारे रसेंटी राइस की वारैटी थे पारियर होई है गिम अथे गरा लामका था अर्रीज्ट तर्षया रेखी को मिन वह को है। ग। इसके स्वाल्सित आइनने ड॰ाइस कही है जाएं ट। साफ इस पॉर्ड डावरी जो एग्सिस्टिन वराइटी जहा अची है। और ड्राउट के केसं है। और पेस्टिसाइड अची से और इसे इं पहनी है। पह समय कि अप्योंड आपने वराइटी जुब हुए आप इसके बाइपने थाफ अड़र एक जुब सबते हैं। उसमें हम एक दिन में एक एरिया का स्पेसिफिक डाटा ले सकते हैं लेकिन हम नेक्स्ट येर हमें दूसरे एरिया को जाकर मैनुवली डाटा लेना पड़ता है लेकिन ही तुरूपुट फिनो टाइपिंग जो है इसमें हम ड्रॉन्स और सेंसर के तुरू एक ही टाइम में हम सारे एक साथ डाटा ले सकते हैं उसके लिए हम अपने मशीन लर्निंग मॉडल्स त्यार करें जो एफिशेंटली डाटा हमें आटोमेटरिली फेच करके दे सकें उसके लिए हमने अभी फिरहाल जो है हाइट का और एंडी वियाई का प्रेडिक्शिन का मॉडल्स त्यार की और अभी नेक्स यह हमारा फुर्दर फॉकस है कि हम रूट लेंथ और जो है न्यूटर अनलसिस और इसके साथ साथ जो है प्लांट स्ट्रेस का डेटा है उसके अभी हम इसको अपने सेंसर को अप्टिमाइज कर सके और इसका फाइदा यह है कि इससे जो है इतो ही कॉस्ट एफिशेंट होगा कि में जो डिफरेंट कॉस्ट और डिफरेंट एक्रिमेट्स की चाहिए होती है यह एक दिफर में हमारा सारा डेटा आजएगा और दूसरा आइ एक थी और यह है अभी है इतो है कि इससेंट विए यह है एफिरेंट हो कर तूल को कि घएएगार खाएगा सबसक्राइब कर गता आएगारा कि और वाएगा जो आएगे लिएगारा आएगे एज़सेंट